Hey everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. आशा करती हूँ दोस्तों कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की जो वीडियो है ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। आप लोग हमेशा बोलते हैं कि आप celebrity makeup look क्यों नहीं करते हो, inspired makeup look क्यों नहीं करते हो। तो भाई मैंने अपने चैनल पर और भी celebrity makeup look शेयर किए हुए हैं, inspired makeup look शेयर किए हुए हैं। तो प्लीज़ वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक जरूर कर लीजिएगा। आई बटन पर भी मैं लिंक दे दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। उसमें मैंने कुछ यूजफुल टिप्स भी दिए हैं आपको makeup से रिलेटेड। I am sure आपको पसंद आएंगे और आपके लिए हेल्पफुल भी होंगे। और दोस्तों ये वाली वीडियो अगर थोड़ी भी अच्छी लगे ना, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। कमेंट करके जरूर बताना कि आपको आज का ये makeup look कैसा लगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ mouni Roy का ये makeup look. जैसे कि आप देख सकते हो ये बहुत ही प्यारा लगा मुझे इनका लुक। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो आज की वीडियो है ना, ये न्यूली ब्राइड के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। अगर आपको makeup बिल्कुल नहीं आता है तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से ये makeup बताऊंगी कि मैंने कैसे किया है। तो प्लीज़ वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिएगा। सभी makeup प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो चेक कर लीजिएगा। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं। मैं सबसे पहले यहाँ पर लगा रही हूँ निया मॉइस्चराइज़र। ये काफ़ी अच्छी डे क्रीम है, सन प्रोटेक्शन भी देती है, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज भी करती है। और बिफोर makeup कैसे SKIN CARE की जाती है इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है दोस्तों। आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा, या फिर आप वीडियो की प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको मेरे चैनल पर बहुत सारी हेल्पफुल videos देखने को मिल जाएंगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पर पर्पल की प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। प्राइमर लगाना बेहद ज़्यादा ज़रूरी होता है, ख़ासतौर से समर में। और वैसे भी फाउंडेशन से पहले प्राइमर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपके पोर्स को भी मिनिमाइज़ करता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एन वाई बे की ये कॉन्टोर स्टिक लगा रही हूँ अपने डार्क स्पॉट। ये बहुत अच्छे से डार्क स्पॉट को हाइड कर देती है। ब्रश की हेल्प से भी आप इसे ब्लेंड कर सकते हो या फिर आप फिंगर की हेल्प से भी इसे ब्लेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर रियो की ये बीबी क्रीम लगा रही हूँ। ये बहुत ही अच्छी बीबी क्रीम है और इसका अलग से रिव्यू भी मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है। नेक्स्ट मैं इसमें एल फाउंडेशन की कुछ ड्रॉप्स मिक्स कर कर लगाऊंगी, क्योंकि इसका जो शेड है ना वो मेरी स्किन टोन के हिसाब से नहीं है, थोड़ा सा लाइट है। और दोनों को अच्छे से मिक्स करके भी आप लगा सकते हैं। कोई भी डार्क फाउंडेशन ले लीजिए तो आप उसे भी मिक्स कर कर इस तरीके से B B S C C cream को लगा सकते हैं। इन सभी makeup प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, चेक कर लीजिएगा। और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर आपको मिल जाएंगे। ऑनलाइन बहुत अच्छे अच्छे डिस्काउंट आप जानते ही हैं कि चलते रहते हैं। और मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंडिंग में बहुत अच्छे से समय दीजिएगा, जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ब्लू हेवन आईब्रो डिफाइनर की हेल्प से अपनी आईब्रोज़ को सबसे पहले मैं सेट कर लूँगी। यहाँ पर इसमें वन साइड स्पूली है और वन साइड आपको आईब्रो डिफाइनर मिल जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने अपनी आईब्रोज़ को भी फिल कर लिया है। आपकी आईब्रोज़ में जहाँ भी गैप्स होते हैं ना, बस उसे फिल करना होता है, बहुत ज़्यादा यूज़ ना करें। इसके बाद मैं पर्पल की कंसीलर ले रही हूँ और अपनी आईलिड पर मैंने इस कंसीलर को लगा लिया था, वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गई है। तो इसके बाद मैंने कंसीलर को कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से सेट कर लिया था। ये मियोन की कॉम्पैक्ट पाउडर है, बहुत ही अच्छी है। इसका रिव्यू भी मैंने अपने चैनल पर शेयर कर दिया है दोस्तों।
कंसीलर को सेट करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि आपके कंसीलर में कोई भी लाइंस ना बने। इसके बाद मैं makeup रेवोल्यूशन पैलेट से ये ट्रांजिशन शेड लूँगी। लाइट ऑरेंज सा शेड है, पीची सा शेड है, बस इसे क्रीज लाइन पर लगा कर अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इसके बाद मैं सेम पैलेट से गोल्डन शिमर शेड ले रही हूँ और इसे मैं फिंगर की हेल्प से लगा लूँगी। बहुत ही ईजी पीजी सा makeup look है, आप आसानी से कर सकते हैं। और ये देखिए फिंगर की हेल्प से ही लगा सकते हो या फिर आप ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो mouni roy ने जो लाइनर लगाया वो काफ़ी मोटा है और विंग आईलाइनर उन्होंने बनाया हुआ है, स्मॉल और मोटा विंग बनाया हुआ है। तो इस तरीके से मेबलिन जेल आईलाइनर की हेल्प से मैं भी इस तरीके से ही आईलाइनर लगा रही हूँ। स्मॉल सा विंग बनाते हुए और लाइनर मैंने मोटा ही लगाया है। आपको जैसा आता है वैसे आप लगा सकते हो भाई, अगर आपको makeup बिल्कुल नहीं आता है तो आपको जैसा भी मतलब लाइनर आता है वो भी आप लगा सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर एन वाई बी की काजल लगा लूँगी और लोअर लैश लाइन पर भी ना मैंने आ, ये जो ट्रांजिशन शेड अपनी क्रीज लाइन पर लगाया था वो ही मैंने शेड लोअर लैश लाइन पर लगाया, यानी कि काजल के ठीक थोड़ा सा नीचे लगाते हुए हल्के हाथों से मैंने इसे ब्लेंड कर लिया था। इसके बाद मैं सेम पैलेट से ये ब्राउन शेड लूँगी और अपने फेस को कंटोर कर रही हूँ यहाँ पर। भाई फ़ैन ब्रश की हेल्प से भी ना कंटोरिंग बहुत अच्छी होती है, मुझे अच्छा लगा इस तरीके से करना। ये तो आपके ऊपर डिपेंड है कि अगर आप ब्रशेज़ को तरह तरह से इस्तेमाल करना जानते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो देखिए मैंने कंटोरिंग भी कर लिया। अब मैं यहाँ पर एन वाई बी की ब्लश लगा रही हूँ। बहुत ही सिंपल से तरीके से दोस्तों मैंने ये लुक किया है, बहुत ही आसान था ये लुक करना। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन से प्रेस कर देना दोस्तों। अब अब मैं यहाँ पर ब्लू हेवन की makeup फिक्सर लगा लूँगी और नेक्स्ट मैं यहाँ पर मेबलिन की हाइलाइटर लगा रही हूँ। हाइलाइटर तो ना makeup में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि इससे पिक्स भी बहुत अच्छी आती है और आपका फेस जो है ना बहुत ग्लो करता है, बहुत ही खूबसूरत दिखता है आपका makeup. और मस्कारा जैसे कि एज़ यूजुअल मैं हमेशा भूल जाती हूँ, मस्कारा एंड में याद आता है, तो यहाँ पर मैंने मस्कारा भी लगा लिया है दोस्तों। और इस makeup look के साथ ना मैंने इंस्टाग्राम के रील्स के वीडियो भी शेयर किए हैं, तो प्लीज़ दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर लेना। कुछ पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर नायिका की ये महारानी रेड लिपस्टिक लगा रही हूँ। भी महारानी की तरह तैयार हुए हैं तो महारानी वाली लिपस्टिक लगानी भी बनती है। ये लिपस्टिक ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है, वाटर प्रूफ है, स्मच प्रूफ है। इसका रिव्यू भी मैंने शेयर किया हुआ है। मैंने जितने भी प्रोडक्ट यूज़ किए हैं ना सभी का रिव्यू शेयर किया हुआ है अपने चैनल पर, चेक कर लीजिएगा। बहुत ही ब्यूटीफुल रेड कलर है और मुझे बहुत पसंद आया। और एसेसरीज़ वगैरह आप अपने हिसाब से भी वियर कर सकते हो, भी नॉर्मली भी आप इस makeup को कर सकते हो, किसी शादी में जाना, फंक्शन में जाना है। और ये है दोस्तों मेरा फाइनल लुक। और इस लुक के लिए ना मैंने स्पेशल ये ज्वेलरी भी परचेज़ की थी मीशो से। शॉर्ट्स की वीडियो मैं बना दूंगी इस ज्वेलरी पर, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा और मुझे फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पर, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ में बेल बटन से प्रेस कर देना दोस्तों। और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी सोशल मीडिया के लिंक मिल जाएंगे। I hope दोस्तों कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे और भी ज़्यादा हेल्पफुल videos के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.